2019 की Korean movie Kim Ji Young born 1982 आज मैं सुनाने जा रही हूँ। Director Kim Do Young, IMDb rating 7.3। ये मूवी बेस्ड है एक मिलियन सेलर नोवेल पर, जिसमें एक महिला कैसे किसी और में बदल जाती है और उसे पता भी नहीं चलता। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी तो लाइक शेयर comment पक्के से करना ना भूले और चैनल सब्सक्राइब तो कर ही लीजिए ऐसी कहानियां सुनने के लिए। कहानी शुरू करती हूँ। जियोंग एक हाउसवाइफ है। सुबह से उसका दिनचर्या शुरू हो जाता है। घर की साफ सफाई, कपड़ों की धुलाई, खाने की तैयारियां। अचानक बालकनी पे आके उसकी नजरें दूर क्षितिज पर ठहर गई। तभी पीछे से आवाज आई, माँ। वो मुड़कर हंसी। उसकी 2 साल की बेटी आयो है और वो फिर काम पर लग गई। उसका हस्बैंड हान डॉक्टर के पास गया है, अपने लिए नहीं, जियोंग के लिए। मगर उसे कुछ बताने से पहले वो खुद समझ लेना चाहता है कि उसे हुआ क्या है। अब यहाँ जियोंग आयो को लेकर पार्क में बैठी है। पीछे खड़े किसी ऑफिस के लोग वहां बैठी जियोंग को सुनाते हुए कहते हैं, काश हमारा भी कोई पति होता, हमें खर्चे के लिए नहीं सोचना पड़ता, बस घर बैठे पैसे उड़ाओ। शादीशुदा औरतों की भी क्या आराम की जिंदगी है। सब कुछ सुन रही जियोंग वहां से उठकर चली गई। शाम को हान जल्दी घर आ गया जियोंग के घरेलू काम में मदद करने, क्योंकि उसकी कलाई पर चोट लगी है। खाने की टेबल पर भी जियोंग अपना खाना छोड़ बच्चे को खिला रही है। जब हान ने पूछा, काफी दिन हो गए, ये ठीक नहीं हो रहा? जियोंग बोली, डॉक्टर भी यही कहता है कि राइस कुकर और वॉशिंग मशीन के बटन दबाने के अलावा काम ही क्या होता है घर की औरतों का। पता नहीं क्यों मुझे आजकल सभी की बातों पे गुस्सा आता है। खैर जाने दो। हान ने उसका मूड ठीक करने के लिए कहा, चलो इस बार नए साल पे मेरे पेरेंट्स के घर चलते हैं, वहां जाकर कुछ दिन आराम करेंगे। जियोंग बोली, हाँ आराम सिर्फ तुम्हारे लिए, मुझे तो सारा दिन किचन पे लगे रहना पड़ता है। फिर हान ने बात बदलते हुए कहा, ओह सही कहती हो, इतनी दूर भी है, कहीं और चलते हैं। जियोंग बोली, मैंने पहले कहा था कि कम दिन की छुट्टियों पे, जैसे उनके जन्मदिन पे मम्मी पापा के साथ वक्त बिताएंगे ताकि लंबी छुट्टियों पे कहीं घूम सके, मगर तुम तब माने नहीं। अब इतने सालों से हर छुट्टी तुम्हारे पेरेंट्स के घर ही जाते हैं, इस बार नहीं गए तो वो मुझको ही दोष देंगी। अपने प्यारे से बेटे को तो कुछ कहेंगी नहीं ना। इन सब की वजह से हान को जियोंग की और भी ज्यादा चिंता हो रही है। वो किसी भी तरह उसे अच्छा महसूस नहीं करा पा रहा है। अब नए साल की छुट्टी शुरू हो गई और हर साल की तरह इस साल की छुट्टी में भी जियोंग हान के परिवार के साथ उसके घर पर है। घर आते ही जियोंग अपनी सास के साथ खाना बनाने में लग गई। इतना ज्यादा खाना बनता देख हान ने माँ से कहा, कोई दावत है क्या घर पर, इतना सारा खाना क्यों बना रहे हो? फिर उसकी नजर सिंक पर पड़ी बर्तनों पर गई।
ये भी जियोंग को ही धोना होगा, इसीलिए वो बर्तन धोने लगा। हान ऐसा इसीलिए कर रहा है क्योंकि डॉक्टर की सलाह पर वो जियोंग को आराम करने लाया है, पर यहाँ आकर उसका काम और बढ़ गया है। उसके बदले बदले मिजाज माँ को पसंद नहीं आया और उसे ताना देने लगी, बहू की मदद का इतना शौक है, हमारी तो कभी नहीं की आज तक। जियोंग तुरंत उठकर बर्तन उसके हाथ से लेते हुए बोली, माँ घर पर मैं ही सारे बर्तन धोती हूँ। अब बात बदलने के लिए हान माँ से मजाक करने लगा और उसकी माँ भी हंस पड़ी। काम निपटाते हुए देर रात सोने के बावजूद सुबह सुबह किचन में बर्तनों की आवाज़ से जियोंग हड़बड़ा कर उठ गई। हान की माँ को खुद से पहले उठा देख जियोंग को बुरा लग रहा है और उस पर से उसकी माँ के ताने, इतनी जल्दी क्यों उठ गई, थोड़ा और सो लो, जैसे थोड़ा ज्यादा सोकर उसने कोई पाप कर दिया हो। फिर उसकी माँ ने उसे नए साल पर एक गिफ्ट दिया, एक एप्रोन जिसमें फूल बने हुए हैं। पता है कितनी देर लाइन में खड़े होकर सेल से ये फूलों की प्रिंट वाली एप्रोन ली है तुम्हारे लिए। जियोंग ने मुस्कुराते हुए उनका धन्यवाद किया। घर के मर्द अक्सर देर से उठते हैं। हान और उसके पापा ने उठकर नहा धोकर पूर्वजों को याद किया और उसके बाद सब टीवी रूम में बैठ गए, मगर जी योंग अभी भी किचन में है। हान ने उससे आकर कहा, जल्दी से तैयार हो जाओ, फिर तुम्हारे माँ के घर चलेंगे। ये सुनते ही जियोंग के चेहरे की सारी थकान जैसे गायब हो गई। तभी डोरबेल बजी। हान की बहन और उसका परिवार आया है। उसका पति अच्छी कंपनी में काम करता है और उसके दो बच्चे हैं। वो सबके लिए तोहफे लाई है और आते ही कहने लगी, माँ ससुराल में बहुत काम करना पड़ता है। अपनी बेटी की हालत में उसे दया आ गई और बोली, आज तुम यहाँ कोई काम नहीं करोगी, बस आराम करो। जियोंग, जल्दी से कुछ खाने पीने को ले आओ, तुम्हारी ननद आई है। एक माँ कैसे ही एक समय में अपने बच्चों के लिए संवेदनशील और दूसरों के बच्चों के लिए भावहीन हो जाती है। जियोंग का चेहरा फिर से रुआसा सा हो गया। वो समझ गई कि आज भी वो अपने माँ बाप के घर नहीं जा पाएगी। हान चाहकर भी कुछ नहीं कर पा रहा है। कुछ कहेगा तो माँ कहेगी बीवी के पल्लू से बंधा है। इसी बीच एक बहुत अजीब बात हुई। जियोंग अचानक से बदल गई और हान की माँ से कहने लगी, समधन जी, आपको नहीं लगता कि जिस तरह आपकी बेटी इस वक्त आपके पास है, मुझे भी इस वक्त मेरी बेटी का इंतजार होगा? आपको जिस तरह उसे देखकर अच्छा लगता है, मेरी आंखें अपनी बेटी को साल में एक बार देखने के लिए नहीं तरसती क्या? हान के माँ बाप दोनों हैरान होकर बोले, बहू ये किस तरह तुम हमसे बात कर रही हो? हान ने जल्दी से उनसे माफी मांगी, मैं पूरी बात बाद में बताऊंगा, कहकर जियोंग को लेकर घर से चला गया। शायद इसी बारे में वो उस दिन डॉक्टर से बात करने गया होगा। यानी ये पहली बार नहीं हो रहा जियोंग के साथ। रास्ते में वो सो गई। जब नींद खुली तो उसे कुछ भी याद नहीं। वो बोली, मुझे मेरी माँ की बहुत याद आ रही है, मैं जाना चाहती हूँ। जियोंग से छुपकर हान ने अपनी बहन को फोन करके कहा, सुनो, माँ को संभाल लेना और इस बात का ख्याल रखना कि कहीं वो जियोंग को फोन करके कुछ बुरा भला। जियोंग तीन भाई बहन है, उससे बड़ी एक बहन है दोयम और सबसे छोटा भाई जीसू। सभी साथ बैठे हैं, मगर जियोंग अंदर सो रही है।
जियोंग की माँ मिसुक ने डोयम से हान के लिए कुछ पीने को लाने को कहा, जबकि जीसो भी वहीं बैठा है। जब डोयम ने भाई को ले आने को कहा, दोनों की तूतू मैमे लग गई और मजबूरन गुस्सा होकर जीसो पानी लाने चला गया। यहाँ कमरे के अंदर लेटी सब सुन रही जियोंग को बचपन का एक दिन याद आ गया। दोनों बहनें तब स्कूल में थी और ये घर तब नया नया था। किसी बात पर हंसी मजाक कर रही थी कि तभी उनकी दादी ने आकर उन्हें डांटा कि लड़कियां इतनी जोर से नहीं हंसती, जाओ जाकर अपनी माँ की मदद करो। अब जियोंग की नानी यहाँ कुछ दिनों के लिए आई है। खाने के टेबल पर जियोंग की दादी ने कहा, मेरे बेटे की वजह से ही तो आज मुझे इतने अच्छे दिन नसीब हुए हैं। उसने मिसू को भी हिदायत देते हुए कहा, सिर्फ एक बेटे से कुछ नहीं होगा, मैं तो कहती हूँ 4 बेटे होने चाहिए। लड़कियों का क्या है, वो तो पराया धन है, चली जाएगी एक दिन, काम तो बेटे ही आएंगे ना। जियोंग की बड़ी बहन डोयम तब 7-8 साल की रही होगी। बोली, क्यों दादी, आपके बाकी बेटे तो आपको नहीं देखते, इसलिए तो आप सिर्फ हमारे साथ रहती हो। दादी ने उसे हल्की डांट से चुप करा दिया, जिस पर छोटी जियोंग बोली, हम अपनी माँ का बहुत ख्याल रखेंगे, और सब हंसने लगे। इसके साथ कहानी आज पर आ गई। जियोंग अंदर से आई। उसके हाथ में एक महंगा फाउंटेन पेन है जो उनके पापा 10 साल पहले जर्मनी की ट्रिप से सिर्फ उसके भाई के लिए लाए थे, जो उसकी किसी दराज पर पड़े पड़े धूल खा रही है, और दोनों बहनों के लिए एक एक स्केचबुक। जियोंग ने एक आधी ग्लास पानी में वो पेन डाल दिया, जिससे स्याही निकलकर पानी में घुलने लगी। किसी ने नहीं, पर हान सब देख रहा है। अगली सुबह वो घर आ गए। जियोंग सुबह सुबह हान का लंच बॉक्स पैक करते हुए बोली, अजीब बात है, आपकी माँ ने कल हमें कुछ खाना पैक करके नहीं दिया, ऐसे तो वो हर बार देती है। यानी उसे कल रात का क्या हुआ कुछ भी याद नहीं। वो बोली, पता नहीं, ऐसा लगता है चीजें कुछ ज्यादा ही भूलने लगी हूँ मैं। हान ने मौका देखकर कहा, हाँ, तुम आयो के पैदा होने के बाद से कुछ ज्यादा ही भुलक्कड़ हो गई हो। मैंने ऐसे ही किसी केस के बारे में सुना था, किसी औरत को पोस्टपार्टम डिप्रेशन हो गया था। जियोंग सोच में पड़ गई और बोली, कभी कभी मेरा अतीत को याद करके दिल बैठ सा जाता है, पर वो तो बस कभी कभी ही होता है। हान बोला, क्या हम एक साइकाइट्रिस्ट दिखा ले? मेरे ऑफिस में तो ये आम बात हो गई है। कुछ सोचकर जियोंग ने हाँ कर दी। हान को उम्मीद नहीं थी कि वो इतनी जल्दी मान जाएगी। उसके जाने के बाद जियोंग रास्ते में ऑफिस जाती हुई एक लड़की को देखती है, जिससे उसे अपने ऑफिस के दिन याद आ गए। एक दिन जब जियोंग ऑफिस पहुंची, नोटिस बोर्ड पे चीफ किम के अंडर नई टीम की सिलेक्शन लिस्ट टंगी है, जिसमें जियोंग का नाम नहीं है, जबकि उसकी टीम को भी मालूम है कि वो हर तरह से ज़्यादा काबिल है, मगर प्लानिंग सिलेक्शन में उनकी टीम के एक लड़के का हुआ है। अब यहाँ डायरेक्टर यंग के साथ मीटिंग शुरू होने वाली है। सारे आदमी मीटिंग रूम में बैठ चुके हैं, बस ऑफिस की महिला, जिसमें जियोंग और उसकी दोस्त चाय नाश्ता लेकर बाद में पहुंची।
डायरेक्टर ने मजाक में कहा, चीफ किम, तुम्हारा बेटा तो स्कूल जाता है ना? पता है बच्चों की परवरिश एक माँ के अलावा और कोई ठीक से नहीं कर सकता। ऐसे बच्चों में कोई ना कोई कमी रह जाती है। कल अगर बच्चा बिगड़ गया तो तुम्हारे इस करियर का क्या फायदा? लोग तो तुम्हें ही कोसेंगे, यहाँ तक कि तुम्हारे परिवार भी। और वहां बैठे सारे मर्द उनकी हाँ में हाँ मिलाने लगे। चीफ किम चाहती तो बहुत अच्छा जवाब दे सकती थी, मगर फिर सोचा कि जिस काम से आए हैं वो किया जाए, और बीच में बोल पड़ी, तो डायरेक्टर सर, हंसी मजाक खत्म हो गया हो तो मीटिंग शुरू करे। और सारे चुप हो गए। मीटिंग के बाद चीफ किम ने जियोंग को अपने ऑफिस रूम बुलाकर कहा, तुम्हारा काम अच्छा है, मैं तुम्हारी बनाई ये रिपोर्ट्स आगे भेज दूंगी। थोड़ा झिझक कर जियोंग बोली, मुझे तो लगा था आप मुझे पसंद नहीं करती, इसीलिए मुझे आपने नई टीम में नहीं रखा। ओह, तुम उसकी बात कर रही हो। वो इसीलिए नहीं कि तुम काबिल नहीं, बल्कि इसीलिए कि इस प्लानिंग टीम के लिए 5 साल की कमिटमेंट चाहिए। तुम नौकरी छोड़ नहीं सकती और हम जैसी शादीशुदाओं के लिए बच्चा ना हो इसकी कमिटमेंट दे पाना मुश्किल है। जियोंग बोली, मगर आप भी तो कर रही है इतने सालों से काम। तुम्हें लगता है कि मैं दुनिया की नज़र में अच्छी माँ, बीवी या बेटी बन सकी हूँ? क्या तुम्हें लगता है कि मैं वाकई में पूरी तरह खुश हूँ? बहुत मोटी खाल का बनना पड़ता है इसके लिए, बहुत कुछ सुनकर भी अनसुना करना पड़ता है। किम बोली। जियोंग ने तब कहा था, मैं भी आपकी तरह घर ऑफिस संभाल सकती हूँ। तभी कहानी आज में लौट आती है। जियोंग जिसने उस दिन इतनी बड़ी बड़ी बातें की थी, और आज की हकीकत देखो, वो अपने बच्चे को प्ले स्कूल छोड़ने आई है। अब वहाँ कुछ और माओ ने उसे कॉफ़ी पर साथ चलने को कहा। पहले आनाकानी करने के बाद उनमें से कुछ पहले से हाउसवाइफ है, कुछ ने यूनिवर्सिटी पास करके शादी की और एक ने मैथमेटिक्स में मेजर लेकर पढ़ाई की पर करियर नहीं बना पाई। वापसी में रास्ते में एक बेकरी शॉप पर पार्ट टाइम कैशियर जॉब का एडवर्टीजमेंट लगा है। जियोंग को वहां खड़ा देख उस शॉप के स्टाफ ने उसे एक पर्चा पकड़ा दिया, अगर अप्लाई करना चाहे तो। तभी उसे पुराने ऑफिस से दोस्त का फोन आया। वो उसे आज मिलने आ रही है। उसने बहुत सारी ऑफिस की बातें बताई। उसका प्रमोशन हो गया है, चीफ किम ने जॉब छोड़ दी है और अपनी एक मार्केटिंग कंपनी शुरू की है। तुम वहां अप्लाई कर सकती हो। उसके सामने लगातार जियोंग के चेहरे पर एक नकली हंसी है जो उसके जाते ही उतर गई। वो कभी कभी यूं ही फोन पर नौकरी तलाशती है, फिर फोन बंद कर एक तरफ रख देती है। अब यहाँ ऑफिस में हान एक अच्छा साइकाइट्रिस्ट ढूंढ रहा है। एक बार उसके मन में ये भी आया कि कहीं किसी शामन यानी ओझा को दिखाने से शायद मदद मिले, क्योंकि जियोंग के अंदर से तो कोई और इंसान बोलने लगता है। ऑफिस के काम के अलावा ये सोच सोच कर सारा दिन वो परेशान रहा। अब घर में बैठे वो बियर पीता हुआ जियोंग के हरकतों को देख रहा है, क्योंकि पिछले बार जो हुआ था उससे वो भी डर गया है।
तभी जियोंग बोली, यहाँ पास में एक बेकरी में कैशियर की ज़रूरत है, सोच रही हूँ पार्ट टाइम कर लूँ। नशे की वजह से हान थोड़े गुस्से में बोला, अरे कैसे करोगी तुम वहाँ नौकरी, आयु अभी इतनी छोटी है, कोई ज़रूरत नहीं यहाँ वहाँ नौकरी करने की। जियोंग खामोश हो गई। फिर हान ने कहा, देखो मुझे मालूम है ये सब तुम्हारे लिए बहुत मुश्किल है। उसने जवाब में कहा, अच्छा लगा जानकर कि तुम्हें पता है ये मुश्किल है, मगर जानना ही काफ़ी नहीं होता। उस रात हान सोफे पर सो गया। आधी रात नींद खुली तो देखा जियोंग टेबल में बैठे बियर पी रही है, जबकि वो बियर नहीं पीती। आज जियोंग के अंदर से उसकी एक पुरानी दोस्त बोल पड़ी, मुझे पता है तुम अपनी बीवी से बहुत प्यार करते हो, मगर कभी कभी प्यार ही काफ़ी नहीं होता। सामने वाले को समझना भी होता है, ये जताना भी होता है कि हाँ मुझे तुम्हारी परवाह है, तुम मेरे लिए सबसे पहले हो जैसे मैं तुम्हारे लिए। और उठकर चली गई। हान वहीं बैठे रोने लगा। अगले दिन वो उसी साइकाइट्रिस्ट के पास गया और बोला, कल रात वो मेरे कॉलेज के ज़माने की अच्छी सहेली बनकर बात कर रही थी। वो डिलीवरी के वक्त मारी गई थी। शायद जियोंग इस हादसे से अभी भी उभर नहीं पाई है। सब सुनकर साइकाइट्रिस्ट बोली, बिना आपकी बीवी से मिले मैं ज़्यादा तो मदद नहीं कर पाऊंगी। अगले दिन ऑफिस के लिए निकलते वक्त हान ने उसी साइकाइट्रिस्ट का कार्ड जियोंग को दिया। आज तुम्हारी इनके साथ मीटिंग है, ठीक है? जियोंग को समझ नहीं आया, इतना भी ज़रूरी तो नहीं, मैंने तो उस दिन ऐसे ही हाँ कह दिया था। हान के जोर देने पर वो मान गई। वहाँ पहुंचकर उसे पता चला कि सिर्फ टेस्ट के ही इतने पैसे लगेंगे और वो वापस आ गई। घर आकर जब ये बात हान को पता चली, वो कुछ कह भी नहीं पा रहा, ना ही उसे समझ आ रहा है कि वो कैसे उसे तैयार करे। अब अक्सर जियोंग बार बार अपने अतीत का वाक्य सोचने लगती। उस दिन बस में स्कूल यूनिफॉर्म में एक लड़का उसके ठीक पीछे खड़ा था। उसे परेशान देख सामने बैठी महिला ने पूछा, क्या कोई दिक्कत है? जियोंग कुछ नहीं कह पाई। फिर इशारे से उसका फ़ोन मांगा और अपने पापा को जल्दी बस स्टैंड आने का मैसेज किया। जैसे ही उसका स्टॉप आया, वो लड़का भी ठीक उसके पीछे उतरा और कहा, तुम्हें मैंने ज़्यादा होशियारी दिखाने को मना किया था ना? बस थोड़ी दूर ही गई थी, इतने में बस फिर रुकी और वही महिला दौड़ते हुए उसके पास आई, क्योंकि उसे लगा ही था कि कुछ तो गड़बड़ है, और ऐसे जताया जैसे वो उसे जानती हो। उसे देख वो लड़का 9 2 11 हो गया। इतने में जियोंग के पापा भी पहुंचे, जिन्हें देखते ही जियोंग रो पड़ी। बस जब पापा को पूरी बात पता चली, उसने जियोंग को ही डांटते हुए कहा, क्यों जाती हो तुम इतनी दूर ट्यूशन? हाँ, कहीं घर के आसपास देख लो। और ये स्कर्ट घुटने तक क्यों है? थोड़ी लंबी नहीं पहन सकती? और क्या ज़रूरत है हर किसी को देखकर मुस्कुराने की? ये सब तुम्हारी ही गलती है। जियोंग बोली, मगर पापा मुझे तो वो लड़का याद भी नहीं, मैं उसे कभी नहीं मिली। क्यों याद नहीं? याद रखो, किससे बात करती हो, कौन तुम्हें देख रहा है। अब रास्ते में चलते वक्त ठोकर लग गई तो पत्थर की गलती है या तुम्हारी?
बस की हॉर्न से जियोंग पुरानी यादों से बाहर आई। एक दिन हान की माँ हान से मिलने आई, जानने कि उस दिन इस तरह चले गए थे और फिर बाद में कुछ बताया भी नहीं। पहले वो उन्हें कहीं बाहर ले गया ताकि जियोंग की पूरी बात बता सके। सब सुनने के बाद भी हान की माँ को जियोंग से कोई सहानुभूति नहीं और कहती है, बेटा तू तो ठीक है ना, पता नहीं ऐसी औरत के साथ कैसे रहता होगा, और वहीं से वापस चली गई। अब जियोंग की माँ का जन्मदिन है। हान के ऑफिस में छुट्टी ना मिलने की वजह से वो अकेले ही बच्चे का सारा सामान वगैरह लेकर ट्रेन से माँ के घर पहुंची। उसकी माँ एक रेस्टोरेंट चलाती है। माँ का इंतजार करते हुए वो फर्श पर ही सो गई। ऐसे ही बचपन में एक दिन जब वो यूं ही फर्श पे लेटे पढ़ाई कर रही है, मिसोक पास बैठे कपड़े तय कर रही है। जियोंग ने पूछा, आपको बड़े होकर क्या बनना था? मुझे टीचर। और पता है मैं पढ़ाई में भी तुम्हारे मामा से ज़्यादा तेज थी, मगर उसकी पढ़ाई पूरी करने के लिए मुझे पढ़ाई छोड़ एक कपड़े बनाने की फैक्ट्री में काम करना पड़ा। जियोंग बोली, फिर अब क्यों नहीं आप बन जाती टीचर? अभी क्योंकि मुझे तुम्हारे और तुम्हारे भाई बहनों का ख्याल रखना होता है। छोटी जियोंग मायूस हो गई। तभी नींद खुली। मिसो काम से आ चुकी है। शाम को उसकी जन्मदिन पर जियोंग की बुआ वगैरह आई हुई है। उनकी बुआ को जीसू का किचन में काम करना पसंद नहीं आ रहा। वो बोली, भला लड़कों की जगह भी किचन में होती है, तुम्हारी दो दो बेटियां किस काम की फिर। अब घर वापस आकर जियोंग में एक नया जोश है। उसने हिम्मत कर चीफ किम के साथ मीटिंग रखी और उसे जॉब भी ऑफर हो गई। जियोंग ने हान को यह खुशखबरी सुनाई, पर उसे चिंता हो गई कि आयु की परवरिश कैसे होगी, पर उसकी खुशी के लिए वो मान गया। हान को वो दिन याद आ गया जब उसके पेरेंट्स दादा दादी बनना चाहते थे, मगर जियोंग तैयार नहीं थी। और तब उसने कहा था कि वो घर के काम में हाथ बटाएगा, जल्दी ऑफिस से आ जाएगा वगैरह वगैरह। पर हुआ ऐसा कुछ भी नहीं। करियर और जिंदगी तो जियोंग की उलट पुलट हो गई। अब हान इन चीज़ों पर गौर करने लगा है जो शायद पहले भी होती थी। आज उसकी बगल वाली चेयर पे बैठने वाली मिसेस जिया अब तक ऑफिस नहीं पहुंची, जिसकी वजह से बॉस बहुत नाराज है। तभी मिसेस जिया अपने 2 साल के बेटे को लेकर आई जिसे बुखार है। उसके हस्बैंड बच्चे को अपने साथ नहीं ले जाएगा और डे केयर वालों के पास वो अपना बीमार बच्चा तो नहीं छोड़ सकती। बॉस उसे बड़ी बड़ी आंखें दिखाकर उसे तुरंत रिपोर्ट जमा करने को कहता है और जिया नजरें झुकाए हैं, जैसे माँ बनने पर वो शर्मिंदा हो या माँ बनने की कोई गलती हो। अब जियोंग ने नए ऑफिस जाने की तैयारी शुरू कर दी। इन 2-3 सालों में कितनी पीछे रह गई है वो, मगर बेबी सिटर का बंदोबस्त नहीं हो पा रहा। जियोंग परेशान है यहाँ वहाँ अप्लाई कर करके।
हान ने एक झटके में उसकी परेशानी हल कर दी। बोला, तुमने तो 2 साल करियर से ब्रेक लिया है, अब मेरी बारी, मैं अपनी पेरेंटल लीव 1 साल के लिए अप्लाई कर देता हूँ। जियोंग ने मना भी किया, मगर हान ने ठान ली तो वो भी राजी हो गई। एक दिन उसकी सास का फोन आया और उसने उन्हें बता दिया कि वो दोबारा जॉब शुरू कर रही है। वहां से आवाज़ आई, क्या फिर आयो को कौन देखेगा? जियोंग बोली, हान काम से 1 साल का ब्रेक ले रहे हैं। ये सुनकर उसकी सास ने बहुत गुस्सा किया, तुम मेरे बेटे का करियर बर्बाद कर रही हो। और गुस्से में फोन काट जियोंग की माँ को फोन किया। उन्हें बुरा भला कहने लगी, कितना कमा लेगी आपकी बेटी, हाँ, और वैसे भी वो दिमागी तौर पर बीमार है। वहां से जवाब आया, मेरी बेटी ने अच्छे नंबरों से पढ़ाई पूरी की है और हर तरह से सक्षम है किसी भी करियर में आगे बढ़ने के लिए, और किसी भी आदमी से ज़्यादा कमाने की काबिलियत भी रखती है। पर फोन रखने के बाद उसे जियोंग की चिंता सताने लगी। क्या मतलब था उनका कि उसे दिमागी बीमारी है? वो जियोंग के घर की तरफ निकल पड़ी। उसने जियोंग से कहा, तू चिंता मत कर, जा नौकरी कर, तेरी माँ के रहते तुझे कोई नहीं रोकेगा, मैं ख्याल रखूंगी ना अपनी नातिन का, तू तरक्की कर, खुश रह। वो जैसे ही वापस जाने लगी तो अब उसकी बेटी ने अपनी नानी की आवाज़ में कहा, मेरी प्यारी मिसुक, तुम कितना करोगी सबके लिए, अब बस भी करो। पहले भाई के लिए किया, उसके बाद पति और फिर बच्चे। थक गई है ना मेरी बच्ची, मुझे माफ़ कर देना। ये सुन मिसुक ने उसे गले से लगा लिया। हान एक कोने में खड़ा सब देख रहा है। घर आकर मिसुक ने किसी से बात नहीं की, पर जब उसके पति को काम से वापस आकर कहते सुना, अरे जीसू कहाँ है, मैं अपने बेटे के लिए आज कुछ लाया हूँ। उसका सब्र का बांध टूट गया। कमरे से निकलकर उसने वो चीजें जमीन पर फेंक दी और बोली, आज इतने साल हो गए, कब बेटे से पहले अपनी बेटियों के लिए कुछ लाओगे? कब मैं देखूंगी ये सिर्फ मेरी बेटियों के लिए है, कब और कब? और जमीन पर गिरकर रोने लगी। उसके पति को भी इस बात का एहसास हुआ। यहाँ सास से इतना भला बुरा सुनकर जियोंग ने नौकरी दोबारा शुरू करने का सपना छोड़ दिया। हान से भी उसकी अनबन हो गई। मुझे तो लगता है तुम भी तुम्हारी माँ की तरह चाहते नहीं कि मैं करियर बनाऊं, सबको मुझी से परेशानी है, और रोने लगी। तब हान ने हिम्मत करके कहा, तुम्हें साइकियाट्रिस्ट को दिखाना चाहिए, और उसे वही वीडियो दिखाई जिसमें वो अजीब सा बर्ताव करके अपने किसी रिश्तेदार की तरह बातें करती है। ये देख जियोंग भी डर गई और हान से अपने ऐसे बर्ताव के लिए माफ़ी मांगी। अगले दिन उसका भाई जीसू जियोंग से मिलने आया है। उसने अपनी वो पेन उसे दी और साथ उसके पापा ने कुछ सामान भी भेजा है उसके लिए। उन्हें भी समझ आ रहा है गलती थोड़ी थोड़ी ही सही सबसे हुई है और अब सुधारने की हिस्सेदारी भी सबकी होनी चाहिए।
अब पहली बार जियोंग साइकाइट्रिस्ट के पास गई। धीरे धीरे उसे समझ आने लगा कि क्यों वो सबसे अलग है, क्यों और किसी को ये परेशानियां नहीं हुई जो उसे होती है। क्योंकि बचपन से उसने जो भी अपने साथ और आसपास होते देखा, उसकी अमिट छाप उसके दिलो दिमाग में उतर चुकी है। उसने इतना कुछ मन में दबा कर रखा है कि उसकी भावनाएं एक ज्वालामुखी जैसी हो गई और जब हद से ज़्यादा हो जाए तब वो किसी और इंसान में बदल जाती है, क्योंकि हर कोई अलग अलग स्थिति में अलग रास्ता लेता है। उसे अपने मन में दबे इस एहसास को आज़ाद कर देना होगा। एहसास को कहो, उन्हें निकलने दो। दूसरों की सोच खुद पर हावी होने मत दो। ना घर पे रहने वाली माओ का काम आसान है, ना ही बाहर काम करने वाली महिलाओं का। उनमें कोई मुकाबला नहीं चल रहा, सबकी जंग अलग है। अब पहले सीन में जब ऑफिस के कुछ लोगों ने घर की बीवियों को पति के पैसे पर पलने वाला कहा था और जियोंग चुपचाप सुन रही थी, आज कैफे में दोबारा ऐसा कहने पे जियोंग ने खुलकर जवाब दिया। पहली बार उसने अपने अंदर की आवाज़ को सबके सामने कहा, जो बहुत ही दमदार था। उसके अंदर इतनी बातें दबी थी कि उसने फिर से लिखना शुरू किया और लिखते लिखते ये सफ़र कई research और फिर किताबों में बदल गई और अंत तक उसने अपने लिए एक सुकून की जगह ढूंढ ली। वो एक लेखिका बन गई। कहा जाए तो ज़िंदगी के मसले कभी ख़त्म नहीं होते, और वैसे तो बिल्कुल भी नहीं जैसे लोग हमें सुझाव देते हैं। घर या नौकरी चाहे कुछ भी हो, हमें अपनी सुकून की जगह खुद तलाशनी है, खुद के लिए एक महफूज जगह बनानी है। बस कहानी यही ख़त्म होती है। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर, comment प्यार पक्के से देते रहे। Bye bye, take care and love you.